Hello dear learners, how are you? Hope so you all are fine and doing well. So PG welcomes you in PG Point. कैसे हैं आप सब, एक बार फटाफट से बता दीजिए, है ना। और ज़्यादा समय ना जाया करते हुए हम आपके सेशन को करेंगे शुरू। और इस सेशन में हम आपको कुछ क्वेश्चंस करवाने वाले हैं, near about 25 questions which is your one linear fact based questions. देखिए ऐसे क्वेश्चंस में हम आपको चार ऑप्शन दे करके भी करवा सकते थे, चूँकि पेपर नज़दीक है, समय कम है, हम्म, तो ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। हम नहीं चाहते हैं कि आपका समय ख़राब हो या कुछ भी हो। जो भी टाइम है आप अपना सबसे ज़्यादा टाइम इस समय यूट्यूब पर ना दे करके सेल्फ स्टडी को दीजिए। अब आप सोचेंगे कि मैम आप क्या बात कह रही हैं, बताइए तो क्लास छोड़ करके जाएं। हमने कहा नहीं, वो बात नहीं है। जैसे मैंने आपको बी-, मैं आपको 20 मिनट यहाँ पढ़ा देती हूँ, 30 मिनट आपको शाम को पढ़ा देती हूँ, चार, चार बजे वाली क्लास में 4 से 4:30, और 20 मिनट नियर अबाउट यहाँ, तो यानी कि 30 मिनट भी अगर आप इसको इमेजिन कर लो तो नियर अबाउट 1 आवर हो गया, ठीक है। अब 1 आवर से ज़्यादा आप अपना टाइम नहीं वो करिए, ज़्यादा से ज़्यादा 2 आवर दे लीजिए भाई यूट्यूब पे, बस इससे ज़्यादा नहीं। आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए सेल्फ स्टडी पर, ठीक है। आपका पेपर भले Mcqs होना हो या थ्योरेटिकल जैसा भी होना हो, आएगा तो वो बुक से ही, इजी नोट से ही या ऐसे ही कंटेंट से, जो चीज़ें आपके पास हैं तो आप उनसे पढ़िए, पेंसिल से अंडरलाइन करिए, वो चीज़ें ज़्यादा बेहतर रूप से समझ में आएंगी। आई बात समझ में? देखिए हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि आपके मार्क्स अल्टीमेटली अच्छे हैं, इसलिए हम आपकी प्रैक्टिस करवा रहे हैं। हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि आपका बिल्कुल ज़रा सा भी समय व्यर्थ हो, ठीक है। तो अगर अभी तक आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ जाइएगा। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, पहली बात तो ये पीडीएफ देने का मन नहीं था, लेकिन फिर भी अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए ही चाहिए तो फिर आप हमें आज भी कमेंट्स करिएगा। और सुनो, ये कल तक क्लास होगी आपकी, है ना, तो रोज़ 100 प्लस लाइक्स कर दिया करिएगा इस वीडियो में, तो पक्का निश्चित आपको हम ये पीडीएफ दे देंगे, ठीक है। तो देखिए सीखने के सिद्धांत किसने दिया था, तो सीखने का सिद्धांत आपका किसने दिया था, थॉर्नडाइक ने दिया था। किसने दिया था, से थॉर्नडाइक ने दिया था, याद रखिएगा। ऑप्शन में आपके पास स्पीयरमैन हो सकते हैं, है ना, और चार मनोवैज्ञानिक हो सकते हैं, जिसमें आपको क्या मार्क करके आना होगा कि सीखने का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था, तो थॉर्नडाइक ने किया था, है ना। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर 177 देखिए, मानव में स्थायी परिवर्तन को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, स्थायी परिवर्तन को कहा जाता है अधिगम, यानी कि लर्निंग कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल पद्धति का जनक किसे माना जाता है, कि खेल पद्धति का जनक किसे माना जाता है, तो किलपैट्रिक को माना जाता है। किसको माना जाता है, किलपैट्रिक को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 179 देखिए, ह्यूरिस्टिक पद्धति का जनक किसे माना जाता है। यदि ह्यूरिस्टिक पद्धति की बात की जाए तो इनका जनक माना जाता है आपका आर्मस्ट्रॉन्ग को। किसको? आर्मस्ट्रॉन्ग को माना जाता है। खेल पद्धति का जनक किसे माना जाता था? किलपैट्रिक को माना जाता है। और ह्यूरिस्टिक पद्धति के जनक किसे माना जाता है? तो आर्मस्ट्रॉन्ग को। अब देख रहे हैं आप, है ना, खेल की बात की जाए तो किलपैट्रिक, ह्यूरिस्टिक की बात की जाए तो आर्मस्ट्रॉन्ग। आई बात समझ में? ये सब कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं, बच्चा अभी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, लेकिन जब वहाँ पे चार ऑप्शन होते हैं या आपने रिवाइज नहीं किया हो जाता है तो वो फिर आपको कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। अब जैसे प्रोजेक्ट पद्धति के जनक कौन है? तो जॉन ड्यूवी। याद रखिएगा, ऐसे ही विधियाँ पद्धति आपको पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चंस रामबाण क्वेश्चंस हैं आपके TET, C TET, super TET के लिए भी, ठीक है। आप देखिएगा जब आप अपना पेपर देने जा रहे होंगे यूपी टेट का दिसंबर के नियर अबाउट, तो आप देखिएगा ये ऐसे ही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, है ना। नेक्स्ट देखिए, वह कौन सी विधि होती है जिसमें पहले उदाहरण बताया जाता है बाद में नियम बताया जाता है? तो ऐसी विधि को क्या कहा जाता है? ऐसी विधि को कहा जाता है आगमन विधि। क्या कहते हैं? आगमन विधि कहते हैं। Next question number one hundred eighty two देखो, वह कौन सी विधि है जिसमें पहले नियम बताया जाता है और बाद में उदाहरण बताया जाता है? तो पहले नियम जब बताया जाए बाद में उदाहरण बताया जाए तो उसे निगमन विधि कहते हैं। अब कैसे याद रखोगे? पहले नियम बताया जाए तो नी और नी से ही निगमन भी है। देखो कैसे ट्रिक देखो इसकी, कैसे कंफ्यूजन ना हो आपको। जिसमें पहले नियम बताया जाता हो तो पहले नी आया ना, तो पहले नियम बताया जाएगा जिसमें उसमें क्या होगा, नी से ही बना है निगमन, तो निगमन विधि होगी। और जिसमें बाद में नियम बताया जाता है तो, तो फिर वो सीधी सी बात है आगमन विधि हो जाएगी। अगर पहले नियम बताया जाता है तो नी से निगमन, ठीक, नियम निगमन, पहले नियम जिसमें बताया जाता है उसको आप क्या कहोगे कि वो कौन सी विधि है, निगमन विधि है, ठीक है। अगर किसी विधि में पहले उदाहरण दिया जाए बाद में नियम बताया जाएगा तो वो आगमन विधि होगी आपकी। आगे बात समझ में? अब भूलोगे तो नहीं, कंफ्यूजन तो नहीं होगी ना? ओके, अगर ये चीज़ें अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक बार सेशन को लाइक कर दो। और जब आपके हंड्रेड प्लस लाइक्स हो जाएंगे इन इस पीडीएफ के वीडियोस में आज और कल भी, तो हम आपको यहाँ की पीडीएफ टेलीग्राम पर दे देंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पता है ये सब ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब ये मान के चलिए जो पेड कंटेंट्स होते हैं ना चीज़ें, उनके अंतर्गत की चीज़ें हैं, है ना। और बाकी आपसे मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट यही है कि प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए, है ना। और बाकी पढ़ते रहो, बस पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, जॉब लेनी है ये दिमाग में रखो कि इतने रुपए लग रहे हैं आपके। सोचो मम्मा पापा हम लोगों को कब से पढ़ाएं हैं, बताओ आप लोगों को, क्या हमको पर्सनली भी अगर हम अपनी भी बात करें तो आज हम यहाँ हैं तो इट मीन्स कि बहुत मेहनत की गई है इसके पीछे, है ना। और नो डाउट कि आप भी अगर बीएड कर रहे हैं तो बचपन से लेकर के पढ़ाना, आजकल सबसे कठिन तो पढ़ाई है, पढ़ाई में ही इतना रुपये लगता है। ट्वेल्थ कराना, फिर ग्रेजुएशन कराना, उसके बाद फिर आपने अगर पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो तो वो, उसके बाद में बीएड में एक एक साथ पचपन पचपन साठ साठ हज़ार रुपये जमा करना, ये आसान बात नहीं होती। जिनके पास नहीं होता है आप उनसे पूछिए एक बार कि कैसे वो कैसे करते हैं, है ना। और उसके बाद में भी बच्चे पढ़ते हैं। तो ये मान के चलो इन सब चीज़ों का आपको क्या करना है, मान रखना है, अर्थात सम्मान करना है। और ये सम्मान कब झलकेगा, बातों तो नहीं झलकेगा, जब आप इन सब का कुछ कर पाएँ। ये नहीं कहनी हूँ मैं कि सरकारी तुमको वैकेंसी आए चाहे ना आए बेटा, इतना तुमको मोटिवेट कर दे कि तुमको सरकारी टीचर बनना नहीं। आप अपने पैरों पर खड़े हो जाइए, बस यही बहुत अच्छी बात है। एक अच्छे प्राइवेट स्कूल में भी पढ़ाएँगे ना तो आजकल एक अच्छे प्राइवेट स्कूल की भी सैलरी आपकी फिफ्टीन के टू ट्वेंटी के से स्टार्ट हो जाती है, है ना। तो अपने आप को आप इतना मोटिवेट करो, इतना स्किलफुल बनाओ कि आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं तो हो ही जाए, है ना। आई बात समझ में? ठीक है, तो चीज़ों को समझो और नो डाउट कि आप अगर बीएड कर रहे हैं तो अब आप इतने छोटे नहीं रहे, है ना। अब देखो क्वेश्चन नंबर 183, देखो सुनो और समझो किस विधि पर आधारित है? तो प्रदर्शन विधि पर आधारित है। देखो सुनो और समझो किस पर आधारित है आपका? तो प्रदर्शन विधि पर आधारित है, है ना। देखो सुनो और बोलो, अब देखो देखो कितना अंतर है, देखो सुनो और जब समझो की बात हुई थी यहाँ पे तो प्रदर्शन हो गया था। अब देखो सुनो और बोलो की बात हो गई यहाँ पे, दो शब्दों का अंतर्गत है, केवल समझो और बोलो का। अगर देखो सुनो समझो आपसे पूछा जाता है किस विधि पर आधारित है तो आप बता देंगे प्रदर्शन विधि, लेकिन देखो सुनो और बोलो ये किस विधि पर आधारित है? तो ये आधारित है आपका प्रयोगात्मक विधि को। तभी तो देखो जो वाइवा प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल होता है उसके अंदर वाइवा भी होता है। क्यों होता है कि पहले आप देख रहे होते कर रहे होते, उसके अंदर उसको सुन रहे, चीज़ों को सुन रहे होते जो आपका टीचर बता रहा होता है, उसके बाद में आप बोलते हैं एग्जामिनर के सामने। डैट मीन्स कि वो क्या ऐसी विधि कहलाती है आपकी? तो प्रयोगात्मक विधि कहलाती है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस विधि में शिक्षण सूत्र का प्रयोग होता है? शिक्षण सूत्र का प्रयोग आपका किसमें होता है? तो आगमन विधि में। अब जरा बताओ, आगमन विधि में उदाहरण पहले होता है कि बाद में? अगर पहले होता है तो पहले लिख दो फटाफट से, बाद में होता है तो बाद में लिख दो। आओ जल्दी से बताओ कि अभी आगमन निगमन याद कराया ना मैंने, चलो बोलो फटाफट से। उदाहरण जो होता है वो पहले प्रस्तुत किया जाता है कि नहीं किया जाता है आगमन विधि में, आपको ये बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, करके सीखने पर कौन सी विधि काम करती है? तो करके पहले चीज़ों को करो, उसके बाद में उससे सीख मिलती है ना, तो वो किस, उस विधि को क्या कहते हैं आपका? तो प्रयोगशाला विधि कहते हैं। यदि किंडरगार्टन विधि यानी एलकेजी व यूकेजी के जनक कौन है पूछा जाए तो आप क्या बताएँगे? फ्रोबेल। कौन है? फ्रोबेल। यह विधि खेल एवं करके सीखने पर आधारित है, ठीक है, आई बात समझ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका 188 क्वेश्चन, मॉन्टेसरी शिक्षा प्रणाली के जनक कौन है? तो डॉक्टर मारिया मॉन्टेसरी जो कि इटली की हैं, ये विधि इंद्रियों यानी ज्ञान इंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती हैं। क्वेश्चन नंबर 189 है आपका, खेल पद्धति के जनक कौन है? तो खेल पद्धति के जनक आपके हैं हेनरी कार्डवेल कुक। कौन है? हेनरी कार्डवेल कुक। कौन है? फिर से याद करो, खेल पद्धति के जनक हेनरी कार्डवेल कुक, ठीक है, याद हो गया। बोलो मेरे साथ में, खेल पद्धति के जनक। हाँ ऐसे ही बोलो, छोटे बच्चों को जैसे पोएम सुनाई जाती है, जैसे मैम या दो बच्चे क्लास के अल्टीमेट जो मॉनिटर होते निकाल दिए जाते हैं ना, और उनसे कहते हैं कि आप बोलेंगे फिर पूरी क्लास बोलेगी। जैसे वो बोलते हैं ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो फिर पूछे तो पूरी क्लास बोलेगी ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार।
वैसे ही आपको भी बोलना है, हम बोल रहे हैं ना वैसे ही बोलो। खेल पद्धति के जनक बोलो, अपने मन में ही बोलो, मम्मी अगर हो साथ में तो पीट दें कोई बात नहीं, मार खा लो, लेकिन बोलो। खेल पद्धति के जनक हेनरी काल्डवेल कुक हैं। कौन है? हेनरी काल्डवेल कुक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 190 देखिए, डाल्टन ने पद्धति के जनक हैं। डाल्टन डाल्टन पद्धति के जनक कौन है? डाल्टन एक ही है, ठीक है। डाल्टन पद्धति जो होती है ना आपकी, डाल्टन पद्धति के जनक हैं आपके कुमारी हेलन पार्कहर्स्ट। कौन है? कुमारी हेलन पार्कहर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 191, बच्चों में आधारहीन आत्मचेतना अवस्था का संबंध किसके विक, उसके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? बताओ, बच्चों में आधारहीन आत्मचेतना अवस्था का संबंध उसके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? तो किशोरावस्था से संबंधित है। किससे संबंधित है? किशोरावस्था से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रश्न संख्या एक सौ बानवे, डिसलेक्सिया संबंधित है। डिसलेक्सिया, डिस्प्रैक्सिया, है ना, डिस्कैलकुलिया, ये सब हम आपको बहुत अच्छे से पढ़ाए हैं। तो अभी बार बार हम इसीलिए आपको जो है बोलते हैं कि बेटा थ्योरेटिकल क्लासेस पढ़ लो, है ना। थ्योरेटिकल क्लासेस अब मैम कहाँ से मिलेंगी? इसी चैनल की आप Playlist देखो, ऊपर होम के बगल में वीडियो, वीडियो के बगल में Playlist लिखा होगा, या आप इसी का लाइव चैट ऑफ करोगे तो एक एरो दिखेगा ऐसे करके, उस पर टिक करेंगे तो उसमें लिखा होगा शिक्षा के समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, फिर एक ब्लू लाइन दी होगी, उस ब्लू लाइन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना तो वहाँ पर आपको सारे वीडियोस दिख जाने, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा, है ना। तो डिसलेक्सिया किससे संबंधित है आपकी? पढ़ने के संबंधित विकार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 193, श्यामपट्ट को शिक्षण साधन सामग्री के किस समूह में अंतर्मुक्त किया जा सकता है? तो दृश्य साधन में। किसमें? दृश्य साधन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 194, व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की डैश होती है। क्या होती है? तो नाममात्र की भूमिका होती है, यानी व्यक्तित्व एवं बुद्धि में वंशानुक्रम की नाममात्र भूमिका होती है। समझ लो बात को, जो आपका व्यक्तित्व है यानी जो आपकी पर्सनैलिटी है वो इस पे डिपेंड नहीं करेगा कि आपका वंशानुक्रम कैसा है। यानी ज़रूरी नहीं है कि जैसा आपका पापा का नेचर हो, मम्मा का नेचर हो, उसी से मिलता जुलता आपका भी नेचर हो, ऐसा नहीं है। नेचर या पर्सनैलिटी उसी से मिलती जुलती हो, नहीं, पर्सनैलिटी आपकी अलग हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि जैसे आपके बाबा दादी थे वैसे ही आप हो, है ना। और रही बात बुद्धि की भी, तो बुद्धि इस बात पर भी डिपेंड होती भी है थोड़ी सी एकदम, इसीलिए लिखा गया व्यक्तित्व एवं बुद्धि का में वंशानुक्रम की मात्रा कैसी होती है, नाम मात्र की भूमिका होती है। क्वेश्चन नंबर 195 देखिए, श्याम पट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो श्याम पट्ट यानी ब्लैक बोर्ड टाइप जब आप यहाँ पे लिख रहे हो तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है कि अच्छी लिखावट, यानी कि जैसे आप लिख रहे हो तो एक आदमी ऐसे भी लिख सकता है, देखो रुको हम बताते हैं, H O N E S T Y, ऐसे लिख सकते हैं ना, तो एकदम गिचपिट पिचर अच्छा नहीं लग रहा है ना देखने में, बच्चा समझ नहीं पाएगा। अब यही चीज़ आप ऑनेस्टी आप ऐसे लिखते ब्लैक बोर्ड पे, है ना? तो बच्चा आसानी से समझ पाता है क्या लिखा है बेटा, ऑनेस्टी, है ना, ठीक। तो अब वही चीज़ आप एकदम ऐसे लिख दो, एकदम गंदी सी राइटिंग में, जल्दी जल्दी के चक्कर, तो वो बच्चा नहीं समझ पाएगा। तो श्याम पट्ट पर लिखते समय आपको सबसे महत्वपूर्ण क्या है, तो अच्छी लिखावट। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर 196 देखिए, बुद्धि का तरल मोज़ाइक मॉडल किसने दिया था, तो केटल ने दिया था। अब ये कैसे याद रखोगे, देखो जो केटल होती है, है ना, केटल मतलब जो केतली जैसे जिसमें आप गर्म चाय वगैरह रखते हो ना, तो उसमें क्या रखते हो आप, तरल पदार्थ ही तो रखते हो, गर्म चाय हो, कॉफ़ी हो, है ना, ऐसा तो है नहीं कि ठोस पदार्थ रख देते हो। तो ऐसे याद रखना कि तरल पदार्थ का मतलब क्या होता है, केटल। तो बुद्धि का तरल मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, तो केटल ने दिया था। आई बात समझ में, अब याद रहेगा आपको, ठीक है, very good. Question number 197 देखिए, बच्चों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान किस विद्वान द्वारा की गई थी? तो बच्चों की बौद्धिक विकास की चार अवस्थाओं की पहचान जीन पियाजे के द्वारा की गई थी, ठीक है। और 198 क्वेश्चन देखो, अभी हमने डिस्कैलकुलिया का नाम लिया था, तो डिस्कैलकुलिया का संबंध किससे है आपका, आंकिक अक्षमता से। आंकिक अक्षमता मतलब मैथमेटिकल से रिलेटेड चीज़ें, आई बात समझ में, मैथ से रिलेटेड चीज़ों की बात की गई। और आज का ये सेकेंड लास्ट क्वेश्चन आपका, शिक्षा में समावेशन का अर्थ क्या है? तो सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा प्रणाली में स्वीकारना, ये क्या है, ये सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा प्रणाली में स्वीकारना है। ये क्या होता है, शिक्षा में समावेशन का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 200 क्या कह रहा है, आरवी कैटल की तरल बुद्धि तुल्य है, वंशानुगत कारकों के तुल्य है, ठीक है। तो ये हो गए आपके 200 क्वेश्चंस कंप्लीट। कल की क्वेश्चन, कल की सेशन में हम आपको कुछ 28 क्वेश्चन करवाएंगे, फिर ये पीडीएफ हो जाएगी कंप्लीट। और जैसे ही इन वीडियोस पे 100 प्लस लाइक्स हो गए, मैं आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम पे दे दूंगी। और अब हम आपको बता रहे हैं जो आपका पेड कंटेंट है उसमें यही सेम क्वेश्चंस, मतलब सेम का मतलब यही पैटर्न मिलेगा आपको, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर। आपको ऑप्शन नहीं देंगे हम, ऑप्शन में बहुत ब्लंडर हो रहा है, है ना, कंटेंट टीम को भी। और उसके बाद में आंसर की से आप उसको पढ़ेंगे कैसे, ऐसे क्या है, क्वेश्चन लिखा है क्वेश्चन पढ़ो आंसर पढ़ो, क्वेश्चन लिखो, तो आप इसको कम से कम चार बार रीड करो। अब आंसर की के लिए क्या करना होगा, आपको आंसर की निकलवानी पड़ेगी, या आंसर की को हम हाईलाइट करेंगे तो भी मज़ा नहीं आएगा, फिर आपको आंसर पहले ही दिख रहा है। तो इससे बढ़िया ये है कि आप क्वेश्चन पढ़िए आंसर पढ़िए, ठीक है। तो ये आपके दिमाग में रहेगा, आप कंफ्यूज नहीं रहेंगे। देखो जब ऐसा होता है कि जब आपके सामने चार ऑप्शन होते हैं ना, जैसे सबसे पहले आपने रूसो पढ़ा, पढ़ रखा है, तो और वहाँ पे चार नाम ऐसे दिए हैं जिनको आप में तीन को आप नहीं जानते, लेकिन रूसो आपने यहाँ पहले सुना था, तो आप रूसो टिक करके चले आओगे, है ना। तो ऐसा ना हो, इसलिए हमने क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर के रूप में बनवाने का प्रयास किया है। यदि ये प्रयास सफल हो जाता है तो बहुत जल्दी आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा जहाँ से आप ये पीडीएफ खरीद कर पाएंगे, ठीक है। और मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं, आप इस वीडियो पे हंड्रेड प्लस लाइक्स करिए, मैं आपको ये पीडीएफ ऑलरेडी दे दूंगी, बस कल के बाद, लेकिन कल की क्लास होने के बाद में, ओके। तो तब फटाफट से लिख दो अब ज़रा एक बार अपनों के लिए। मैंने पूरी क्लास में आपसे नहीं कहा कि सेशन को लाइक कर दीजिए, लेकिन अब मैं आपसे यही चाहूँगी कि जाने से पहले एक बार प्लीज़ सेशन को लाइक कर दीजिए।
और हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। सबका ध्यान रखिएगा, अपना भी ध्यान रखिएगा, घर के बड़ों से मेरे लिए आशीर्वाद ले लीजिएगा, है ना। तो till then take care, bye bye, okay.